सूर्यास्त के बाद भूल कर भी मत करना ये काम, वरना माँ लक्ष्मी के साथ चली जाएंगी घर की धन संपदा। vastu shastra में कई ऐसी बातें बताई गई हैं जिनसे लोगों की जिंदगी का सीधा संबंध होता है। इसमें सही दिशाओं से लेकर काम करने के सही समय के बारे में भी बताया गया है। vastu के नियमों का पालन करने से लोगों की जिंदगी में सकारात्मक बदलाव आ सकते हैं। आज के जमाने में लोगों की लाइफस्टाइल बदल गई है और वे अपने जरूरी काम किसी भी वक्त करने लगते हैं। आपने तमाम लोगों को रात के वक्त हेयर कटिंग और कपड़े धोते हुए देखा होगा। हालांकि vastu में इन चीजों के लिए दिन का समय सही बताया गया है। vastu की माने तो कुछ चीजें सूर्यास्त के बाद नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से लोगों की जिंदगी में संकट पैदा हो सकते हैं और धन की देवी मां लक्ष्मी उनसे नाराज हो सकती हैं। मान्यताओं के अनुसार देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए कुछ चीजें हैं जिन्हें रात में करने से बचना चाहिए। vastu का पालन न करने से आपके घर में वित्तीय समस्याएं पैदा हो सकती हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सूर्यास्त के बाद कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। अगर आप इन कार्यों को करते हैं तो आपको अशुभ परिणाम देखने को मिलते हैं।
प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
चलिए जानते हैं उन कार्यों के बारे में जिन्हें सूर्यास्त के बाद नहीं करना चाहिए। नंबर एक, हल्दी। vastushastra के अनुसार सूर्यास्त के बाद किसी को भी हल्दी नहीं देनी चाहिए, क्योंकि इसका सीधा संबंध गुरु बृहस्पति से है, जिन्हें धन सौभाग्य का कारक माना जाता है। इसलिए सूर्यास्त के बाद हल्दी देने से देवताओं के गुरु नाराज हो जाते हैं, जिससे आर्थिक स्थिति पर बुरा असर पड़ने लगते हैं। नंबर दो, न लगाएं झाड़ू। झाड़ू को मां लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, जिसके द्वारा घर की गंदगी साफ करते हैं और मां लक्ष्मी का आगमन होता है। लेकिन शाम के समय बिल्कुल भी घर की सफाई नहीं करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। नंबर तीन, सूर्यास्त के बाद न करें इन चीजों का दान। सूर्यास्त के बाद दूध, दही, पनीर, चीनी, नमक आदि का दान नहीं करना चाहिए और न ही किसी को देना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर की सुख समृद्धि उस व्यक्ति के साथ चली जाती है जिसको आपने ये सामान दिया है।
नंबर चार, न करें दही का सेवन। सूर्यास्त के बाद दही का सेवन नहीं करना चाहिए। इसका संबंध शुक्र ग्रह से है और शुक्र को डोट, धन वैभव, आकर्षण आदि का कारक माना जाता है। इसके साथ ही सूर्य और शुक्र के बीच मित्रता का भाव नहीं है, जिसके कारण व्यक्ति को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। नंबर पाँच, भोजन को नहीं रखना चाहिए खुला। ऐसी मान्यता है कि सूर्यास्त के बाद भोजन और पानी को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसा करने से भोजन में नेगेटिव एनर्जी का वास होता है और ये भोजन आपको बीमार कर सकता है। नंबर छः, कपड़े धोना या सुखाना। vastushastra के अनुसार सूर्यास्त के बाद कपड़ों को नहीं धोना चाहिए और नहीं सुखाना चाहिए, क्योंकि सूर्यास्त के बाद वातावरण में सबसे अधिक नकारात्मक ऊर्जा होती है। ऐसे में कपड़े धोने या फिर सुखाने से नकारात्मक ऊर्जा कपड़ों के द्वारा प्रवेश कर जाती है, जिससे शारीरिक और मानसिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। नंबर सात, सूर्यास्त के बाद न करें पैसों का लेन देन। vastushastra के अनुसार सूर्यास्त के बाद पैसों का लेन देन करने से बचना चाहिए। मान्यता है इस वक्त दिए गए पैसे कभी वापस नहीं मिलते हैं। नंबर आठ, सूर्यास्त के बाद तुलसी में न चढ़ाए जल। सूर्यास्त के बाद तुलसी में जल नहीं चढ़ाना चाहिए और न ही तुलसी की पत्तियों को तोड़ना चाहिए। ऐसा करने से घर में आर्थिक तंगी फैल सकती है और मां लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। नंबर नौ, सूर्यास्त के बाद न काटे नाखून और बाल। सूरज डूबने के बाद लोगों को नाखून और बाल नहीं कटवाने चाहिए। ऐसा करने से घर में नेगेटिव एनर्जी आती है और कर्ज बढ़ने की आशंका रहती है। नंबर दस, शाम के समय ना सोएं। vastushastra के अनुसार शाम के समय नहीं सोना चाहिए। प्रचलित मान्यता के अनुसार जिस घर में शाम के समय लोग सोते हैं वहां देवी लक्ष्मी कभी भी वास नहीं करती हैं। नंबर ग्यारह, सूर्यास्त के बाद ना करे स्नान। कई लोग दो समय स्नान करते हैं, एक सूर्योदय के बाद और दूसरी बार सूर्यास्त के बाद। यदि सूर्यास्त के बाद स्नान कर रहे हैं तो माथे पर चंदन ना लगाएं। रात्रि को स्नान करने से शीत का प्रकोप बढ़ जाता है। नंबर बारह, सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार नहीं करते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार किया जाता है तो मरने वाले को परलोक में कष्ट भोगने पड़ते हैं। अगले जन्म में उसके अंगों में खराबी आ सकती है। नंबर तेरह, वहीं सूर्यास्त के बाद चौखट पर नहीं बैठना चाहिए। शास्त्रों में इसे शुभ नहीं माना जाता है। ऐसा करने से देवी लक्ष्मी घर में प्रवेश नहीं करती हैं।
नंबर चौदह, बर्तन मांजना। ऐसा माना जाता है कि अगर आप खाने के तुरंत बाद बर्तन नहीं साफ करते हैं तो आप पर शनि और चंद्रमा का बुरा प्रभाव पड़ेगा। अगर आप खाने के बाद बर्तन साफ करके रख देते हैं तो आपके घर में संपन्नता आती है। नंबर पंद्रह, सूर्यास्त के बाद ना करें चावल का सेवन। सूर्यास्त के बाद चावल का सेवन करना भी वर्जित है। सूर्यास्त के बाद चावल का सेवन भी नहीं किया जाता है। जैन धर्म के अनुसार सूर्यास्त के बाद चावल का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे रोग बढ़ते हैं। इसके और भी कई नुकसान होते हैं।
दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।